पुपाल में राचे मंत्रियों का पहला अखेल भारते जल संब्मेलन आच से शुहा शंबेलन का ऐउचन जल शक्ती मंत्राले द्वारा किया जा रहा है। जहां प्रिधान मंत्री ने इस तो राण कहा कि जल विजन wider rate 2047 अगले 25 वाष्यों की यात्रा का एहम पडाव है। प्रधान मंत्री ने इस दोरान कहा कि जियो मैपिंग और जियो सैंसिंग जैसी तकनिक जल संडक्षन के कारे में महतवपूर्पूर्ण भूमिका निभा रही है। संगठन को और सिवे सोसाइटी को भी जादा से जादा साथ लेना होगा उन्होंने कहा कि जल सर्णक्षन के प्रयासों कुह में और सफल बनाने के आविशक्ता है और इसी के फासुरूप देश के हरसीले में 75 अम्रेश सरोवर पनाए जा रहे हैं जन भागी जारी का सबसे बड़ा लाब ये होता है कि जनता जनादन को भी ये पता चलता है कि इस अभियान में कितनी मेहनत हो रही हैं कितना पैसा लग रहा है इसके कितने पहलू होते हैं जब किसी अभियान से जनता जुड़ी रहती है तो उसे कार्यकी गंबिरता का पता च इतना बड़ा उदान है स्वच्छ भारत अभ्यान में जब लोग जुड़े तो जनता भेमी एक चेतना आई जागुरुती आई है गंद की दूर करने के लिए जो समसाधन जुटाने थे जो विभीन वाटर ट्रीट्मेंट प्लांट बनवाने थे सोचाले बनवाने थे ऐसे अनेक कारे सरकार के द्वारा हुए लेकिन इस अभ्यान के सफलता तब सुनिश्चित हुई जब जनता में प्रतियक नागरिक में सोच आई कि गंद की नहीं करनी है गंद की नहीं होनी चा हमें जल सवरक्षन के लिए जनता के मन में जगानी है इसके लिए जनता को हम जितना जादा जागरुक करेंगे उतना ही प्रभाव पैदा होगा